अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कतर में रहते हो और कतर के अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्कोप का पूरा देखिए। चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको दोस्तों हमेशा फ्री में मिलती रहे। तो साथियों, आज की वीडियो में सबसे पहली जो खबर आ रही है, thirty percent increase registration transfer of student this year. तो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की तरफ से दोस्तों कल के दिन ये अनाउंसमेंट किया गया है, यानी एम ओ ई एच ई की तरफ से संडे के दिन कि लगभग सत्ताईस हज़ार दो सौ तीस मेल और फीमेल स्टूडेंट जो है करंट एकेडमिक ईयर में 2022 से लेकर 2023 वाले पब्लिक स्कूल को 30 परसेंट से ज़्यादा दोस्तों ट्रांसफ़र वहाँ पे लिया गया। ये दोस्तों लास्ट ईयर दोस्तों कंपेयर टू लास्ट ईयर, यानी दोस्तों पिछले साल के मुकाबले इस साल लगभग 30 परसेंट से भी ज़्यादा लोगों ने इस बार ट्रांसफ़र लिया है। अगली खबर की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही साथियों वो आ रही है हज़ा मुबारक जनरल हॉस्पिटल से। तो साथियों कतर का बहुत ही बड़ी ये हॉस्पिटल है, सर्जरी वाले हॉस्पिटल। ज़्यादातर दोस्तों यहाँ पे सर्जरी वगैरह वहाँ पे लोग करवाने के लिए वहाँ पे जाते हैं। तो हज़ा मुबारकिया जनरल हॉस्पिटल की तरफ से दोस्तों अनाउंसमेंट किया गया है कि पिछले साल से लेकर अब तक लगभग वहाँ पे दस हज़ार से भी ज़्यादा वहाँ पे सक्सेसफुल सर्जरी को दोस्तों वहाँ पे किया गया, जिनमें से किसी के दोस्तों बच्चे की या तो फिर किसी लोगों की अब तक वहाँ पे जान नहीं गई है। यहाँ पे सर्जरी अधिकतर किया जाता है स्पेशलिटी जिसमें आप कह सकते हैं यूरोलॉजी, ऑर्थोपेडिक्स, प्लास्टिक सर्जरी और अर्जेंट सर्जरी, ये सभी सर्जरी दोस्तों वहाँ पे इस, इस हॉस्पिटल में किया गया। अगली अपडेट की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही कतर के आमिर की तरफ से आ रही है। तो कतर के आमिर की तरफ से दोस्तों कॉन्ग्रेचुलेसन कहा गया, यानी बधाइयां दी गई जापान के एक्सी जिनपिंग को। अब दोस्तों ऐसा इसलिए किया गया क्योंकि कुछ दिन पहले ही दोस्तों जो जापान के जो एक प्राइम मिनिस्टर थे जो उनकी डेथ हो गई थी, जिसके बाद फिर से वहाँ पे री इलेक्शन हुआ किया गया, इसी को लेकर दोस्तों उनको बधाइयाँ दी गई। अगली अपडेट की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही आ रही है one sixty sixty four buses to tested on Al Wakra station, Janoub station route Sunday. साथियों जैसा कि आप लोगों को पता है कि कतर में फीफा वर्ल्ड कप को लेकर बहुत सारे बसों को चलाया जा रहा है, तो supreme committee for deliver legacy की तरफ से इन सभी को अनाउंसमेंट किया गया है कि लगभग एक सौ चौंसठ बसों को वहां पे टेस्ट किया गया अल वकरा स्टेशन से लेकर अल जनूब स्टेडियम तक और सऊद बिन अब्दुल रहमान स्ट्रीट से लेकर अल अजमा स्ट्रीट तक सुबह नौ बजे से लेकर शाम पाँच बजे तक। तो ये जानकारी दोस्तों ट्विटर हैंडल के ट्विटर अकाउंट से ऑफिशियली दिया गया है, जो ट्रांसपोर्ट का दोस्तों जो ऑफिशियल है वहाँ से दिया गया। इस पे बारे में आप दोस्तों वहाँ पे भी जाके पढ़ सकते हैं। अगली अपडेट दोस्तों आ रही वो नेशनल डे को लेकर आ रही। तो खबर दोस्तों ये है Qatar national day 2022 to be celebrated under the slogan our unity is source of our strength. दोस्तों कतर नेशनल डे को फिर से सेलिब्रेट किया गया यूनिटी दोस्तों एक स्लोगन के साथ, जिस स्लोगन का नाम दिया गया आवर यूनिटी, यानी हमारा एक साथ रहना यही सबसे बड़ी हमारी ताकत है। तो इसी को लेकर दोस्तों वहां पे अनाउंसमेंट किया गया। New venue equipped the facility central service logistic equipment of one square metre. तो दोस्तों ये बधाइयाँ लोगों को दी गई।
अगली जो खबर साथियों कतर एयरवेज की तरफ से आ रही है, तो कतर एयरवेज की तरफ से अनाउंसमेंट किया गया कि sponsorship of Qatar creates October edition. तो साथियों कतर एयरवेज की तरफ से अनाउंसमेंट किया गया है जो कतर क्रिएट्स अक्टूबर एडिशन जो था वो स्टार्ट दोस्तों हो चुका है। जो भी लोग इसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हैं आप लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अगली जो खबर है साथियों बहुत ही बड़ी खबर है जो कि रसिया से वैसे तो आ रही है, पर आपको बताना मैं ज़रूरी समझता हूँ। खबर यह है रशियन मिलिट्री प्लेन क्रैश। दोस्तों रसिया का मिलिट्री जो प्लेन है वो क्रैश कर गया into the residential building in Siberian Siberian city. दोस्तों सबेरियन जो सिटी है वहाँ पे इस ये क्रैश किया, जिसके जिसके वजह से दोस्तों बहुत ही बड़ी दुर्घटना घटी है। ये फ्लाइट नंबर था S S U thirty four, thirty four fighter plane, जो कि लगभग कुछ दिन पहले ये क्रैश किया था। इसकी पुष्टि रशियन गवर्नमेंट की तरफ से की गई। तो ये कुछ अपडेट्स थी, कुछ खबरें थी जो कि जो कि कतर से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते साथ ही।